दोस्तों, भाइयों और बहनों, बाय द टाइम environment सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बन चुका है। चाहे वो यूपीएससी के एग्जाम्स हों, सिविल सर्विसेज हों, statepcs हों, UP PSC के एग्जाम्स हों या एसएससी के एग्जाम्स हों, environment से इन सभी परीक्षाओं में भर भर के क्वेश्चंस आते हैं। तो ये जो हमारी स्पेशल सीरीज चल रही है UP PCS 2024 और UP RO ARO 2024, इनके लिए भी environment एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। यहाँ से environment से आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हो कि 10 से 12 क्वेश्चंस UP RO ARO और UP PCS दोनों ही परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। तो ये है हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट और इस इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है इन्वायरमेंटल जो एग्रीमेंट्स हैं, जो Conventions हैं और जो Protocols हैं, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चंस कई बार 2 से 3 क्वेश्चंस इसी टॉपिक से पूछ लिया जाता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर आप UP RO ARO और UP PCS की सीरियस प्रिपरेशन कर रहे हैं तो इस टॉपिक को जरूर कंप्लीट कीजिए और इस वीडियो के अगर लास्ट तक आप बने रहते हैं तो आपका ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Knowlified पर। टाइम वेस्ट किए बगैर चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं दोस्तों इस वीडियो में हम क्या-क्या चीज़ डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम जानेंगे Environmental Conventions क्या होती हैं, जो इंपॉर्टेंट international environmental conventions and protocols हैं वो कौन-कौन सी हैं। तो यहाँ पर आपको एक लिस्ट मिल जाएगी और फिर इन लिस्ट में से हम आज इस वीडियो में 3 Environmental Conventions को पूरी कंप्लीट तरीके से पूरा करेंगे। वो है सबसे पहले Ramsar, फिर Stockholm Convention और फिर CITES। और ये तीनों ही Environmental Conventions अपने लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। तो आइए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं कि Environmental Conventions आखिर होते क्या हैं। तो conventions that focuses on various issues, for example climate change, stereotypic, ozone layers protection, air quality, मतलब कि इन्वायरमेंटल से रिलेटेड जितने भी चीज़ें हैं जो Conventions इन चीज़ों पे फोकस करते हैं उनको हम कहते हैं Environmental Conventions। और ये इन्वायरमेंटल जो Conventions होते हैं <clears throat> ये किसी ना किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के देखरेख में, अ, बनाए जाते हैं, लागू किए जाते हैं। अब सबसे अब, अ, जानते हैं कि Protocols क्या होते हैं। अब एक बार कन्वेंशन बन गया, कई सारे देशों ने, कई सारी पार्टीज ने उस कन्वेंशन को साइन कर दिया, तो फिर ये जो कन्वेंशन होता है ये एक फॉर्मल एग्रीमेंट बन जाता है बिटवीन द स्टेट्स। स्टेट्स मतलब यहाँ पर स्टेट्स का मतलब है देश, अ, जो वो देश हैं उन सब के बीच वो एक फॉर्मल एग्रीमेंट बन जाता है और फॉर्मल एग्रीमेंट का मतलब क्या हुआ कि उनके ऊपर वो लीगली बाइंड होता है, ठीक है। और ये फॉर्मल एग्रीमेंट बहुत सारे नेगोशिएशंस के बाद बनता है, और जब एक बार किसी भी देश ने उस कन्वेंशन के ऊपर साइन कर दिया, उसको रेटिफाई कर दिया, तो वो देश उस कन्वेंशन की सारी शर्तों को मानने के लिए लीगली बाइंड हो जाता है, ठीक है। अब एक बार कोई कन्वेंशन बन गया, फिर अलग-अलग समय पर उस कन्वेंशन में कुछ ना कुछ चेंजेज आते रहते हैं, कुछ ना कुछ मॉडिफाई करते रहते हैं। जैसे कि जो भारत का संविधान है उस वो एक बार 1949 में लागू हो गया, उसके बाद फिर समय-समय पर वेरियस जो संविधान संशोधन वाले एक्ट्स हैं उनसे उसमें हम संशोधन करते रहते हैं। उसी तरीके से एक बार कन्वेंशन बन गया, देशों ने उसके ऊपर साइन कर दिया, फिर Protocols के जरिए हम उन कन्वेंशन में, यानी जो जिस ऑर्गेनाइजेशन ने वो कन्वेंशन को लेके आया है वो अलग-अलग Protocols के जरिए उस कन्वेंशन में चेंजेज ला सकता है, ठीक है। तो प्रोटोकॉल से कन्वेंशन में क्या लाया जाता है, चेंजेस लाते हैं, ये चीज़ ध्यान रखनी है। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट ये भी है कि अगर किसी अमेंडमेंट या किसी Protocols के थ्रू, किसी प्रोटोकॉल के थ्रू किसी कन्वेंशन में चेंज लाया जाता है, तो जो ओरिजिनल कन्वेंशन है, जिन जिन देशों ने आ, उनको आ, उस ओरिजिनल कन्वेंशन को साइन किया हुआ है, वो उस प्रोटोकॉल को भी माने ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ भी हमको ध्यान में रखनी है। आगे बढ़ते हैं, जो इंपॉर्टेंट Environmental Conventions हैं एक बार उनको देख लेते हैं। यहाँ पर मैं, यहाँ पर हमने एक पूरी की पूरी लिस्ट बनाई हुई है शुरू से लेकर के अभी तक के कौन-कौन से इंपॉर्टेंट Conventions हुए हैं और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट Protocols हैं। ये लिस्ट अपने लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो इसको ध्यान से देखिए। सबसे पहले बात करते हैं Ramsar Convention की, जो कि कब लाग, कब आया, 1971 में। उसके बाद आया Stockholm Convention 2001 में, CITES आया 1973 में, कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी आया 1992 में, बॉन कन्वेंशन आया 1979 में। इन सब Conventions में क्या-क्या शर्तें थी, क्या-क्या किस चीज़ के लिए कन्वेंशन बने थे, किस चीज़ के लिए प्रोटोकॉल बने थे, अभी हम आगे सब कुछ डिस्कस करेंगे। यहाँ पर केवल हम यहाँ, मैं आपको एक लिस्ट दे रहा हूँ कि आप याद रखिए कौन सा कन्वेंशन किस साल में आया था। आगे बढ़ते हैं, वियना कन्वेंशन की बात करते हैं। वियना कन्वेंशन आया था 1985 में। अच्छा, ये वियना कन्वेंशन आप जो इंटरनेशनल रिलेशन में वियना कन्वेंशन पढ़ते हैं उससे बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि ये कन्वेंशन वो वाला नहीं है, ठीक है। ये वियना कन्वेंशन है environment वाला, जो कि कब आया था, 1985 में। फिर आया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1987 में, क्योटो प्रोटोकॉल 1997 में। अभी जितने Protocols हैं इन सबके ऊपर यूपीपीएससी में क्वेश्चंस आए हुए हैं, तो ये सब अपने लिए इंपॉर्टेंट है और हम ये सारे प्रोटोकॉल से भी डिस्कस करेंगे। फिर आया United Nation Framework Convention on Climate Change, जिसको हम U N F triple C कहते हैं, ये आया 1992 में। रियो समिट बहुत इंपॉर्टेंट समिट है, कब हुई, जिसको अर्थ समिट भी कहते हैं, रियो समिट को अर्थ समिट भी कहते हैं, ये आया 1992 में।
फिर आया यूएनसीसीडी 1994 में, बेजल कन्वेंशन आया 1989 में, फिर आया कार्टाजेना प्रोटोकॉल ऑन बायोसेफ्टी आया 2000 में, यूएनआरईडीडी, यूएनरेड आया 2008 में, नगोया प्रोटोकॉल आया 2010 में, कॉप 24 हुआ 2018 में, कॉप 21 हुआ 2016 में, किगाली अमेंडमेंट आया 2016 में, मिनामाता कन्वेंशन आया 2013 में, रोटरडम कन्वेंशन आया उन्नीस सौ अट्ठानवे में, कॉप 25 आया 2019 में। ये जितने Protocols हैं, अगर आपने पिछले साल के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन <coughs> चेक किए होंगे या कोई अच्छी test series लगाई होगी तो आपको इन प्रोटोकॉल से, इन कन्वेंशन से क्वेश्चंस वहाँ पर दिख गए होंगे, या तो इनके ईयर्स के बारे में या फिर ये Protocols या कन्वेंशन किस चीज़ से रिलेटेड है, उन सब चीज़ों के बारे में। तो एक बार देख लेते हैं। अब हमने ये लिस्ट देख ली, अब शुरू करते हैं नंबर एक से। सबसे पहला जो हमारा Environmental Convention है, जो सबसे पहले आया था वो आया था Ramsar Convention. कब आया था ये? 1971 में, और फोर्स में कब आया? 1975 में, ठीक है। तो it is called the convention on wetlands. Ramsar Convention किसके लिए है? कन्वेंशन ऑन वेटलैंड्स के बारे में है, ठीक है। और it was adopted in the city of Iran Ramsar. Ramsar एक शहर है ईरान का, ठीक है। ईरान के एक शहर रामसार में इसको अडॉप्ट किया गया 1971 में, और ये प्रभावी कब से हुआ? 1975 से। तो Ramsar Convention वेटलैंड्स के लिए है, याद रखना है, कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है, ठीक है। इन जुलाई 2022 five new sites from India were added to the list of Ramsar sites. तो Ramsar Convention में क्या होता है कि ग्लोबली बहुत सारे वेट <coughs> वेटलैंड्स हैं जिनको कि रामसार साइट्स डिक्लेयर किया जाता है। एक बार वो वेटलैंड रामसार साइट डिक्लेयर हो गए, फिर Ramsar Convention के हिसाब से उनका, उनका संरक्षण, उनका संवर्धन और उनकी सुरक्षा की जाती है। तो अभी लेटेस्ट जुलाई 2022 में भारत के पांच वेटलैंड्स को रामसार साइट घोषित किया गया है। ये पांच वेटलैंड्स कौन कौन से हैं? Karikili bird sanctuary Tamil Nadu, current affairs के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पांचों नाम हमको याद रखने हैं। Pallikaranai marsh reserve forest Tamil Nadu, Pichavaram mangrove Tamil Nadu, Sakshya Sagar Madhya Pradesh और पाला वेटलैंड मिजोरम। तो ये पांचों ही हमको याद रखने हैं। जुलाई 2022 में पांचों को Ramsar Convention साइट घोषित किया गया है। अब यहाँ पर समझ लेते हैं कि what are Ramsar sites, ये रामसार साइट्स आखिर होते क्या हैं। तो any wetland site which has been listed under the Ramsar Convention that aims to conserve it and promote sustainable use of its natural resources is called Ramsar site. तो Ramsar Convention के अंतर्गत कोई भी वेटलैंड जिसको कि घोषित किया गया है कि यहाँ पर यहाँ का जो पारिस्थितिकी तंत्र है उसको कंजर्वेशन की जरूरत है, इसको सुरक्षा की जरूरत है, उसको हम कहते हैं रामसार साइट, ठीक है।
In is India part of Ramsar Convention, ये क्वेश्चन आता है तो yes, India is the party of the Ramsar Convention. India ने Ramsar Convention के ऊपर साइन किया है और साइन कब किया? एक फरवरी उन्नीस सौ बयासी को। तो एक फरवरी उन्नीस सौ बयासी से इंडिया भी Ramsar Convention को मानने वाला एक देश है और लीगली बाइंड है Ramsar Convention में लिखी गई सारी शर्तों को मानने के लिए। रामसार साइट्स को आप यहाँ पर इंडिया की कौन-कौन सी साइट्स हैं जो कि रामसार साइट्स हैं, इस मैप में आप देख सकते हैं। जम्मू कश्मीर में Wular lake, Hokar wetland, Pong lake, Pong dam lake, Kanjlu, Harika lake, Ropar. या वीडियो पॉज करके एक बार ये इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये सारे के सारे वेटलैंड्स को एक बार देख लीजिए। आप यूपी की तैयारी कर रहे हैं, UP PCS, UP RO ARO की, तो यहाँ पर देख लीजिए जो अपर गंगा रिवर वैली है, अपर गंगा रिवर है, इसको यहाँ पर ऑफिशियली रामसार साइट डिक्लेयर किया गया है। तो यूपी से केवल एक है अपर गंगा रिवर, ये चीज याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं। एक, एक चीज ये आ जाती है कि how many Ramsar sites are in India. Latest अभी जिस दिन मैं आपको ये चीज बता रहा हूँ, अब तक 75 रामसार साइट्स इंडिया में हैं। तो ये नंबर इंपॉर्टेंट है, कितनी है? 75 है। लार्जेस्ट रामसाइट, रामसार साइट क्या है? सुंदरबन। सुंदरबन कहाँ है एक बार बता देना कमेंट में भाई लोगों, ठीक है। Which is the first Ramsar site, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है कि सबसे पहला क्या था, तो सबसे पहले जो थे वो दो थे। कौन कौन से? चिलिका लेक, चिलिका लेक कहाँ पर है? उड़ीसा में है। केवलादेव नेशनल पार्क कहाँ पर है? राजस्थान में है। ये दोनों सबसे पहले रामसार साइट थे इंडिया के, ये चीज याद रखनी है। कौन कौन से? चिलिका लेक और Keoladeo national park. Chilika lake Orissa, Keoladeo Rajasthan. ये केवलादेव का आपने फोटो देखी, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। अब एक क्वेश्चन यह बनता है कि which Indian state has the most number of Ramsar sites. भैया भारत में सबसे ज्यादा रामसार साइट्स कहाँ पर हैं? तो वो स्टेट है अपना तमिलनाडु, जहां पर कि चौदह इंडियन वेटलैंड्स हैं जो कि रामसार साइट डिक्लेयर हो गए हैं। तो ये चीज़ ध्यान रखनी है। कौन सी? तमिलनाडु। कितने हैं? चौदह हैं, सबसे ज्यादा तमिलनाडु में। Which is the smallest wetland? Largest हमने देख लिया सुंदरबन। सुंदरबन कहाँ है अभी तक कमेंट में आप लोगों ने बताया नहीं, वो बता देना। तो अब स्मॉलेस्ट वेटलैंड कौन सा है? स्मॉलेस्ट वेटलैंड है रेणुका वेटलैंड, ठीक है, जिसका कि एरिया लगभग बीस हेक्टेयर है और ये हिमाचल प्रदेश में है। ये स्मॉलेस्ट वेटलैंड है रामसार साइट का, रेणुका वेटलैंड, याद रखना, ठीक है। अच्छा, रामसार के बारे में अपना सब कुछ कंप्लीट हो गया भाई लोग। अब देखते हैं Stockholm Convention, अपना दूसरा कन्वेंशन कौन सा है? Stockholm Convention बहुत ही इंपॉर्टेंट कन्वेंशन है, कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है। अब Stockholm Convention किस लिए बना है? Stockholm Convention बना बना है परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स के को के उपयोग को रोकने के लिए, जो ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स हैं उनके उपयोग को कम करने के लिए, ठीक है। ये 2001 में जेनेवा में अडॉप्ट किया गया था। जेनेवा कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में है। और फोर्स में कब आया? 2004 में, ठीक है। 2001 में अडॉप्ट हुआ, 2004 में फोर्स में आया। Stockholm Convention किस लिए है? ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स के प्रयोग को रोकने के लिए। अभी हमने पहले रामसार पढ़ा था, रामसार किस लिए था? वेटलैंड्स को कंजर्व करने के लिए, सुरक्षा प्रदान करने के लिए वेटलैंड्स को, ठीक है। अब यहाँ पर आया स्टॉकहोम किसके लिए है? जो परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स हैं उनके प्रयोग को कम करने के लिए। अब ये परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स होते क्या हैं भैया? तो persistent organic pollutants are carbon based organic chemical substances. ये carbon based organic chemical substances हैं जो कि अभी जो मैं आपको प्रॉपर्टीज दिखा रहा हूँ इनके अंदर ये सारी की सारी विशेषताएं होती हैं, खासियत होती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ये कार्बन बेस्ड ऑर्गेनिक सब्सटेंसेज हैं और इनकी खासियत क्या क्या है, सबसे पहले इनका लाइफ स्पैन देखते हैं। इनका जो लाइफ स्पैन है ये इन्वायरमेंट में बहुत लंबे सालों तक रहते हैं, कई सालों तक रहते हैं और इन्वायरमेंट में ये ख़त्म नहीं होते हैं। और इनका डिस्ट्रीब्यूशन कौन करता है? इनका डिस्ट्रीब्यूशन जो नेचुरल कैरियर्स हैं जैसे सॉइल, वाटर और एयर, ये इसको through out the environment distribute करते हैं। यानी कि ये इन्वायरमेंट में एक बार घुस गए तो फिर ये फैलते ही रहेंगे, बढ़ते ही जाएंगे, इनका डिस्ट्रीब्यूशन होता ही रहेगा, क्योंकि इनके डिस्ट्रीब्यूशन के लिए भैया कोई आदमी नहीं चाहिए, हवा, पानी, जल सब इनका डिस्ट्रीब्यूशन कर रहा है पूरे इन्वायरमेंट में, तो ये फैलते ही जाएंगे। ये चीज़ ध्यान रखनी है। अब एक चीज़ इनकी जो सबसे <coughs> गंदी विशेषता है वो ये है कि हमारे फूड चैन में शामिल हो जाते हैं, यानी कि ये फूड के रास्ते ह्यूमन बॉडी और जितने भी लिविंग बीइंग्स हैं, जितने भी जिंदा पारिस्थितिकी तंत्र के अवयव हैं, उन सब में ये घुल जाते हैं, घुल मिल जाते हैं और उनको फिर पहुंचाते हैं नुकसान, ठीक है। तो they become a part of the food chain by getting accumulated in the fatty tissues of living organism including humans. तो ये जितने भी फैटी टिश्यूज होते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म के, उन सब में ये आ जाते हैं उनके भोजन के रास्ते, क्योंकि ये फूड चैन में हो जाते हैं शामिल। टॉक्सिसिटी, ये जहर की तरह होते हैं, they are termed as toxic for both humans and wild life. Wild life और ह्यूमन दोनों के लिए जहरीले हैं ये, जो भी ये अपने परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स हैं, जिनको कि शॉर्टकट में कहते हैं पीओपीज, ठीक है। और बायो एक्यूमुलेशन, बायो एक्यूमुलेशन का मतलब the POPs get accumulated in the fatty tissue, जो कि अभी हमने बताया कि ये जितने भी लिविंग बीइंग्स हैं उनके फैटी टिश्यूज में एक्यूमुलेट होते रहते हैं और एक्यूमुलेट होने के बाद इनका जो कंसंट्रेशन है वो बढ़ता रहता है, और जितना इनका कंसंट्रेशन बढ़ता रहेगा उतना ही उस लिविंग बीइंग के लिए ये नुकसानदायक है, उनकी जान को खतरा रहता है, ऐसे ये पीओपीज होते हैं, ठीक है। अब इनके इफेक्ट्स देख लेते हैं भैया, ये क्या क्या काउज कर सकते हैं कि इनके ऊपर पूरा का पूरा एक कन्वेंशन बना दिया और इनके रोकथाम, इनकी प्रयोग को रोकने के लिए सरकारें इतनी मेहनत कर रही हैं। तो सबसे पहले इनके प्रयोग से क्या होता है, कैंसर हो जाता है, एलर्जीज हो जाती है, हाइपर सेंसिटिविटी, हाइपर सेंसिटिविटी हो जाती है, damage to central and peripheral nervous system, nervous system को डैमेज कर देते हैं आदमी भैया पागल हो सकता है, उसकी सोचने समझने की ताकत खत्म कर सकते हैं, जो रिप्रोडक्टिव डिसऑर्डर्स हैं वो हो जाते हैं, ठीक है। तो ये तो दुनिया को ऐसे ही खत्म कर देगा। Disruption of immune system, immune system आपका वीक कर देगा, ठीक है, जल्दी बीमार होने लग जाओगे। इंडोक्राइन डिसरप्टर्स होते हैं ये, तो बहुत सारी इनमें परेशानियां हैं, बहुत ज़्यादा बीमारियां होती हैं अगर ये इन्वायरमेंट में फैले रहते हैं, इन्वायरमेंट में रहते हैं क्योंकि हमारे फूड चेन में शामिल हो जाते हैं, तो इनके प्रयोग को रोकना सरकारों ने ज़रूरी समझा। इसी वजह से इनके प्रयोग को रोकने के लिए कौन सा कन्वेंशन आया, Stockholm Convention आया था। कब आया? 2001 में आया। लागू कब से हुआ? 2004 में हुआ। कहाँ पर आया था? जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। तो ये चीज़ें, ये फैक्ट्स हमको याद रखना है। अच्छा, अब ये जो Stockholm Convention था उस टाइम पे 12 ऐसे सब्सटेंसेस थे जिनको कि परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स कहा गया, ठीक है, 12। इन 12 को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया। तो ये तीन कैटेगरीज कौन कौन सी थी? पेस्टिसाइड्स, इंडस्ट्रियल केमिकल और बाई प्रोडक्ट्स, ठीक। पेस्टिसाइड्स में कौन कौन से है वो यहाँ पर देख लेते हैं। Aldrin, chlordane, DDT, dieldrin, endrin, heptachlor, hexachlorobenzene, mirex और टोक्जाफिन, ये पेस्टिसाइड्स 12 थी, ठीक। अब नेक्स्ट कैटेगरी देखते हैं इंडस्ट्रियल केमिकल। इंडस्ट्रियल केमिकल्स में थी दो, हेक्साक्लोरोबेंजीन और पीसीबीज, ठीक। और बाई प्रोडक्ट्स में फिर क्या, बाई प्रोडक्ट्स में केवल एक चीज आया, पीसीडीडी, पीसीडीएफ, ये चीज याद रखना, पीसीडीडी, पीसीडीएफ नाम तो बहुत बड़ा है, पॉलीक्रोनो chlorinated di dibenzo P dioxins and polo polychlorinated dibenzofurans, PCDD, PCDF, ये याद रखना है। टोटल कितने <laughs> बारह, कितनी कैटेगरीज में डिवाइडेड है? तीन, ठीक, ये चीज ध्यान रखना। अच्छा, उसके बाद बाद में 2017 में 16 और नए एडिशनल पीओपीज को इसमें ऐड किया गया, क्योंकि भैया 2001 की बात थी, उस समय पॉल्यूशन कम था, उस टाइम पे सब्सटेंसेस कम थे। 15-16 साल के बाद और ज़्यादा बढ़ गया इन्वायरमेंट में, जो ये डेवलपमेंट की होड़ लगी हुई है उसमें इन्वायरमेंट और ज़्यादा डैमेज हुआ, तो इन्होंने 16 और नए पीओपीज को इसमें ऐड किया और 16 इन नए 16 के जो अलग-अलग कैटेगरीज में 16 पीओपीज को और ऐड किया गया। तो सबसे पहली कैटेगरी थी अल्फा हेक्साक्लोरोसाइक्लोहेक्सेन, जिसमें कि जो परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट था वो क्या था, पेंटाक्लोरोबेंजीन। फिर आया बीटा हेक्साक्लोरोसाइक्लोहेक्सेन, इसमें किया गया pentachloro phenol and its salts and esters.
ठीक, क्लोरोडिक्लोन में आया पी एफ ओज और P F O S F, hexa bromo, biphenyl इसमें आया प्लोरी, पॉलीक्लोरिनेटेड नेप्ता, नेप्थालिन्स, फिर आया हेक्सा ब्रोमो साइक्लोडो, साइक्लोडेकनेन, ये आया technical इंडोसफे, endosulfan and its related isomers, ठीक है। फिर आया hexa bromodiphenyl ether and heptabromo diphenyl ether, commercial octabromo diphenyl ether, ठीक। और इसके सब्सटेंसेज क्या थे? यही थे, ठीक। तो ये आप स्क्रीनशॉट लेकर के एक बार ये नाम अपने दिमाग में थोड़ा सा याद करने की कोशिश कीजिए। और इनके नंबर्स कितने हैं? 16, ठीक है। पंद्रहवां है हेक्सा क्लोरोब्यूटेडाइन, और इसमें इसके पीओपीज कौन कौन से थे? वो थे commercial mixture of C deca B D deca bromo bromodiphenyl ether और linadane, linadane S C C P S short chain chlorinated paraffins. ये टोटल 16 और ऐड किए गए। कब ऐड किए गए? 2017 में, ठीक। ये कंप्लीट हुआ हमारा Stockholm Convention. अब हमारा तीसरा जो Environment Convention है वो है CITES. ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी हमने ध्यान रखना है। तो it is convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. तो जो इंडेंजर्ड स्पेसीज हैं, ठीक है, उनके खरीद फरोख्त को रोकने के लिए, देशों के बीच में उनके खरीद फरोख्त को कम करने के लिए, रोकने के लिए या उनको गवर्न करने के लिए ये CITES कन्वेंशन जो है ये लाया गया था। ये कब आया? 1963 में इसको अडॉप्ट किया गया और फोर्स में कब आया? 1975 में। अभी हमने पढ़ा है कि 1975 में एक और कन्वेंशन फोर्स में आया था, वो कौन सा कन्वेंशन था? कमेंट करके अभी बताओ या अपने दिमाग में याद रखना। तो India is CITES party since 1976, तो 1975 में ये फोर्स में आया और भारत ने उसी समय 1976 में इसके ऊपर साइन कर दिया था। 1976 में किस पार्टी की सरकार थी, प्रधानमंत्री कौन था, कमेंट करके बताना। बहुत इंपॉर्टेंट ईयर था 1976 इंडियन पॉलिटी के लिए भी, अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको याद रहना चाहिए। तो due to its extreme diversity India is recognised all over the world for harbouring up to seven to eight percent of all species recorded by CITES. तो CITES में जितनी भी स्पेसीज रिकॉर्डेड हैं उनमें से 7 से 8% कहाँ पर रहते हैं? भारत में रहते हैं। तो भारत CITES के लिए एक इंपॉर्टेंट देश बन गया था, ठीक है। अच्छा, ग्लोबल जो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स इन्होंने रिकॉग्नाइज किए हैं वो है 34, 34 ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स हैं इन द वर्ल्ड, और इनमें से भारत में कितने हैं? 4 हैं, याद रखना। 34 पूरे विश्व में है और 4 बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भारत में है। इनके बारे में आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिल गए होंगे अगर आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखे होंगे। तो ये 4 जो बायो, बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स हैं वो कौन-कौन से हैं? सबसे पहला है वेस्टर्न घाट, ठीक है। फिर है Sundaland, Himalayas and Indo Burman region. तो ये हमको याद रखने हैं चारों नाम। टोटल कितने हैं? Thirty four biological biodiversity hot spots किसने डिक्लेयर किए हैं? CITES ने, ठीक। आगे देखते हैं CITES क्लासिफिकेशन और CITES अपेंडिक्स, ये क्या है? तो CITES classifies plants and elements into three categories. तो CITES तीन कैटेगरी में इनको क्लासीफाई करता है, ठीक है। अच्छा, इन तीन कैटेगरीज में ये क्लासीफाई कैसे करता है? तो रफली छप्पन सौ स्पेसीज ऑफ एनिमल्स एनिमल्स और तीस हजार species of plants are protected by CITES against over exploitation through international trade, ठीक। तो छप्पन सौ स्पेसीज हैं एनिमल के और तीस हजार स्पेसीज हैं प्लांट्स के, जिनको CITES प्रोटेक्ट करता है। किससे प्रोटेक्ट करता है? इंटरनेशनल ट्रेड से, ठीक है। क्योंकि लोग भैया अपने बिजनेस को बढ़ाने के लिए जानवर, पेड़ पौधे क्या है कुछ नहीं देखते, सबकी खरीद फरोख्त करते रहते हैं। तो उसी इंटरनेशनल ट्रेड को कम करके इन जानवरों को और इन पेड़ पौधों को बचाने का काम CITES करता है। आइए देख लेते हैं कि जो CITES के अपेंडिक्सेज हैं, जो तीन अपेंडिक्सेज हैं, वो कौन-कौन से हैं। तो भाइयों, CITES के अपेंडिक्स 1 में उन स्पेसीज को इंक्लूड किया गया है जो कि एक्सटिंक्ट होने वाले हैं, ठीक है, जो विलुप्त होने वाले हैं। इनके कॉमर्शियल ट्रेड को कंप्लीटली प्रोहिबिट कर दिया है CITES ने, ठीक। और इनके इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए परमिट लेनी पड़ती है, तभी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट आप इसका कर सकते हैं। और इसका जो ट्रेड परमिट मिलता भी है, यानी जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए परमिट मिलता भी है, वो केवल और केवल रिसर्च पर्पजेज के लिए मिलता है। वो भी तब मिलता है जब जिस देश का वो जीव है या जिस देश का वो पेड़ पौधा है, वो देश ये इंश्योर करे कि इसके ट्रेड से जो ये स्पेसी है इसके सर्वाइवल को कोई हानि नहीं पहुंचेगी, यानी ये एक्सटिंक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो जो विलुप्त होने वाले हैं उनको CITES के अपेंडिक्स 1 में रखा गया है। अब इसके एग्जाम्पल्स कौन-कौन से स्पेसीज हैं? एशियाटिक लायंस हैं एंड टाइगर्स हैं। ये टाइगर की जो स्किन ट्रेड है वो बहुत ज़्यादा होती है। अपनी पुरानी बॉलीवुड की पिक्चरों में देखा होगा भैया, वो गुंडे जो है अपनी टेबल वेबल पे बिछा देते थे शेरों की खालों को, उसी वजह से बेचारे ये एक्सटिंक्ट होने लग गया। तो इनके ट्रेड को पूरी तरीके से कर दिया गया है बैन, ठीक। Sea turtle, gorillas, lady slippers और चिट्स, ये सारे के सारे स्पेसीज को अब अपेंडिक्स 1 में रखा गया है और इनके ट्रेड को कंप्लीटली प्रोहिबिट कर दिया गया है। टोटल कितने <coughs> स्पेसीज हैं अपेंडिक्स 1 में? 931, ये नंबर याद रखना है। अपेंडिक्स 1 में टोटल 931 स्पेसीज हैं। आइए देखते हैं अब अपेंडिक्स 2 के बारे में। तो अपेंडिक्स 2 में उन स्पेसीज को रखा गया है जो कि एकदम से एक्सटिंक्ट नहीं होने वाले, मतलब इनकी जो एक्सटिंक्शन है वो इमीडिएटली नहीं होगी, लेकिन अगर इनको प्रॉपर केयर और प्रॉपर सुरक्षा नहीं दी जाती है तो ये फ्यूचर में एक्सटिंक्ट हो सकते हैं। तो ऐसे स्पेसीज को रखा गया है अपेंडिक्स टू में। <coughs> माफ कीजिएगा। अच्छा, इनके ट्रेड परमिट्स को लीगली ऑब्टेन किया जा सकता है, यानी इनके, इनका ट्रेड परमिट जो है वो आपको मिल सकता है, लेकिन वो ट्रेड परमिट लीगली मिलेगा और वो तभी मिलेगा जब जो स्पेसीज की ओरिजिनल कंट्री है वो ये गारंटी दे कि इस ट्रेड, इस ट्रेड से स्पेसी जो है उसके सर्वाइवल के ऊपर कोई खतरा नहीं होगा। और ऐसे स्पेसीज कौन-कौन से हैं, इनके एग्जाम्पल्स कौन-कौन से हैं? American alligator, paddle fish, mahogany, corals, और टोटल ये कितने स्पेसीज हैं? चौंतीस हजार चार सौ उन्नीस। अपेंडिक्स टू में चौंतीस हजार चार सौ उन्नीस, अपेंडिक्स वन में अभी हमने देखा था कितने थे, नौ सौ इकतीस। ये नंबर याद रखना है। अब देखते हैं CITES अपेंडिक्स थ्री में। तो जो अपेंडिक्स थ्री है इसमें ऐसे स्पेसीज को रखा गया है जो कि अभी सुरक्षित हैं, इनके एक्सटिंक्शन का कोई खतरा नहीं है, लेकिन ये किसी ना किसी एक देश में प्रोटेक्टेड स्टेटस में है, यानी किसी एक देश में कोई ऐसा देश है जो देश ये कहता है कि वहाँ पर ये स्पेसी जो है वो एक्सटिंक्ट हो सकता है। तो ऐसे सारे जो स्पेसीज हैं उनको रखा गया है CITES अपेंडिक्स थर्ड में, ठीक है। अच्छा, अब ये जो अपेंडिक्स थर्ड वाले स्पेसीज हैं इनका रेगुलेशन वेरी करता है, ठीक है। तो होता क्या है कि जो देश आ, उस स्पेसी को प्रोटेक्ट कर रहा है वहाँ वहाँ से ट्रेड करने के लिए आपको एक्सपोर्ट परमिट वगैरह की ज़रूरत पड़ती है, ठीक। अच्छा, इसके एग्जाम्पल्स कौन-कौन से हैं? हनी बैजर, ठीक है, मेडिसिन पर्पजेज से के लिए इनका जो है ट्रेड होता है। Walruses, map turtle, certain beetles, ये सब होते हैं। इनमें टोटल है 147। तो अपेंडिक्स थ्री में सबसे कम स्पेसीज है 147। तो आज हमने तीन Conventions कंप्लीट कर लिए हैं, रामसर, स्टॉकहोम और CITES, तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक। अगर आपको ये सारा का सारा जो मटेरियल है वो PDF फॉर्मेट में चाहिए तो अभी हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके हमारे टेलीग्राम का लिंक खोल लो भैया, Telegram Channel ज्वाइन कर लो, आपको ये सारा मटेरियल PDF फॉर्मेट में मिल जाएगा। और साथ में PDF में मिलेंगे आपको बहुत सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस और बहुत सारे, बहुत सारे एमसीक्यूज, ठीक है दोस्तों। अगर आप तैयारी कर रहे हो तगड़ी वाली, किसके लिए? UP RO ARO 2023 और UP PCS 2024 के लिए, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, हमारे इस स्पेशल सीरीज के साथ जो हमारा योद्धा बैच है उसके साथ जुड़ो, आपको कट ऑफ क्लियर करने में बहुत मदद मिलेगी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Knowlified में एक बार फिर से। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे Knowlified.